जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आइए सुनते हैं संत जलाराम बापा की अमर कहानी। कहते हैं कि आज भी जलाराम बापा की श्रद्धापूर्वक प्रार्थना करने पर लोगों की समस्त इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। श्री राम भक्त संत जलाराम बापा गुजराती हिंदू संत थे। उनका जन्म 1799 में गुजरात के राजकोट जिले के वीरपुर गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम प्रधान ठक्कर और माँ का नाम राजाबाई था। बापा की माँ एक धार्मिक महिला थी जो साधु संतों की बहुत सेवा करती थी। उनकी सेवा से प्रसन्न होकर संत रघुवीर दास ने आशीर्वाद दिया कि उनका दूसरा पुत्र जलाराम ईश्वर तथा साधु भक्ति और सेवा की अमिट मिसाल बनेगा।
महज 16 साल की उम्र में जलाराम का विवाह वीरबाई से हुआ, लेकिन वे वैवाहिक बंधन से दूर होकर सेवा कार्यों में लगना चाहते थे। जब जलाराम ने तीर्थ यात्राओं जाने का मन बनाया तो पत्नी वीरबाई ने भी बापा के कार्यों में अनुसरण करने की रुचि दिखाई। 18 साल की उम्र में जलाराम बापा ने फतेहपुर के संत भोजलराम को अपना गुरु स्वीकार किया। गुरु ने गुरुमाला और श्री राम नाम का मंत्र लेकर उन्हें सेवा कार्य में आगे बढ़ने को कहा। तब जलाराम बापा ने सदाव्रत नाम की भोजनशाला बनाई, जहां 24 घंटे साधु संत तथा जरूरतमंद लोगों को भोजन कराया जाता था। संत जलाराम की आयु 20 वर्ष होने तक उनकी सरलता व भगवत प्रेम की ख्याति चारों तरफ फैल गई। लोगों ने तरह-तरह से उनके धीरज या धैर्य, प्रेम, प्रभु के प्रति अनन्य भक्ति की परीक्षा ली, जिन पर वे खरे उतरे। इससे लोगों के मन में संत जलाराम बापा के प्रति अगाध सम्मान उत्पन्न हो गया। उनके जीवन में उनके आशीर्वाद से कई चमत्कार लोगों ने देखे, जिनमें से प्रमुख बच्चों की बीमारी ठीक होना, निर्धन की सक्षमता प्राप्त कर लोगों की सेवा करना देखा गया। हिंदू मुसलमान सभी बापा से भोजन व आशीर्वाद लेते थे। इस तरह वह सर्वधर्म समभाव के रूप में बहुत प्रतिष्ठित थे।
एक बार की बात है, तीन अरबी युवा वीरपुर में बाबा के अनुरोध पर भोजन किया। भोजन के बाद युवाओं को शर्म महसूस हुई क्योंकि उन्होंने अपने बैग में पक्षी रखे थे। बाबा के कहने पर जब उन्होंने बैग खोला तो वे पक्षी फड़फड़ाकर उड़ गए। बापा उन पर नाराज नहीं हुए, बल्कि उन्हें आशीर्वाद देकर उनकी मनोकामना पूरी की। बापा मानते थे कि प्रभु ने मुझे यह कार्य सौंपा है, इसीलिए प्रभु देखते हैं कि हर व्यवस्था ठीक से हो रही है या नहीं। सन 1934 में भयंकर अकाल के समय उनकी पत्नी वीरबाई, माँ एवं बाप ने 24 घंटे लोगों को खिला पिलाकर लोगों की सेवा की। सन 1935 में माँ ने एवं सन 1937 में बापा ने प्रार्थना करते हुए अपने नश्वर शरीर को त्याग दिया। कहते हैं कि आज भी जलाराम बापा की श्रद्धापूर्वक प्रार्थना करने पर लोगों की समस्त इच्छाएं पूरी हो जाती हैं।